नमस्कार मित्रों, मैं Suvidha Gupta आज आपके साथ हूँ एक अलग विषय को लेकर, वह है बर्थडे सेलिब्रेशन। हमारे समाज में ज़्यादातर जन्मदिन मनाने का स्वरूप दिन प्रतिदिन बदलता जा रहा है, जो कि एक गंभीर विषय है। दोस्तों, आज मैं आपके समक्ष प्रस्तुत हूँ इसी से संबंधित कुछ सुझाव लेकर अपने इस लेख के साथ, जिसका शीर्षक है क्योंकि मेरा बर्थडे आया। जन्मदिन यानी जिस दिन आपका जन्म हुआ। साल में तीन सौ पैंसठ दिन है तो रोज़ लाखों करोड़ों असंख्य लोगों का जन्मदिन तो होता ही है। अगर आपसे कोई पूछे कि आपके लिए इसका क्या महत्व है, आप कहेंगे जन्मदिन है इसीलिए खास तो होगा ही। आप मुझे एक बात बताइए, आपका इस दिन में क्या योगदान है? आपके माता-पिता के लिए इस दिन की अहमियत समझ आती है कि उन्होंने आपको जन्म दिया, आपको वह इस दुनिया में लाए, पर आपने ऐसा क्या महान काम किया जो आप इस दिन को इतना खास समझ रहे हैं? यह आपके माता-पिता की उपलब्धि है, तो आपका इसमें क्या सहयोग? ऊपर से आजकल यह नई परंपरा चली है रात को बारह बजे जन्मदिन मनाने की। मुझे एक बात और समझाइए, क्या अगला दिन नहीं चढ़ेगा? आपके लिए तो अगले दिन का ही महत्व ज़्यादा है ना, तो फिर आधी रात को जन्मदिन मनाने का क्या औचित्य? सूर्य देवता के निकलने का इंतज़ार तो कीजिए। आपके लिए तो यह साल का सबसे बड़ा त्यौहार है और हमारे भारतीय समाज में आधी रात को त्यौहार मनाने की परंपरा तो नहीं है। यह बेढंगापन हमारी समझ से तो बिल्कुल बाहर है। पहले तो आधी आधी रात को जागकर जन्मदिन मनाएंगे, फिर अगले दिन देर से उठेंगे, माँ बाप के पूछने पर रौब और जमाएंगे कि रात को तो देर तक जन्मदिन मनाया है, तो फिर सुबह जल्दी कैसे उठे? क्यों? किसी पंडित ने कहा था आधी रात को जन्मदिन मनाने को, या हमने कहा था? मतलब जब शरीर को विश्राम करना चाहिए तो आपने उसके साथ ज्यादती की और उसे सोने नहीं दिया। फिर जब ब्रह्म मुहूर्त में उठकर सूर्य देवता के दर्शन करने चाहिए, तब आप पड़े अपनी खटिया में सो रहे हैं। सबसे पहले तो आप अपने शरीर के साथ अत्याचार कर रहे हैं, दूसरा आप प्रकृति के नियमों का सर्वथा उल्लंघन कर रहे हैं, तीसरा क्या कभी आपने सोचा है कि आप आने वाली पीढ़ी को क्या आदर्श सिखाएंगे? बत्तियां बुझाकर केक काटकर जन्मदिन मनाने की पश्चिमी देशों की परंपरा आपको बहुत लुभा रही है और अपने देश की संस्कृति आप भूलते जा रहे हैं। ऊपर से तुर्रा यह है कि आपको कोई कुछ कहे भी नहीं। वैसे आपको याद दिला दूं, हमारे यहाँ दिए और मोमबत्तियां जलाकर उत्सव मनाने की रीति रिवाज है, ना कि बुझाकर। वह तो अपशगुन माना जाता है। और केक पर फूंक मारकर तो आपने उसे पहले ही जूठा कर दिया, जबकि भारतीय रीति के अनुसार सबसे पहले सुच्चा भोजन ईश्वर को भोग लगाकर ही वितरित किया जाता है। और सोने पर सुहागा, जब आप अपना यह केक सबके चेहरों पर लगाकर अन्न और धन की जो बर्बादी कर रहे हैं, वह तो आपसे कोई पूछने वाला है ही नहीं।
मुझे तो ऐसा प्रतीत होता है जैसे आपने अपने आने वाले नए साल का स्वागत मुंह पर कालिख लगाकर किया हो। आप कहेंगे, हमारा पैसा हम जैसे भी इस्तेमाल करें। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही कहा, आपका पैसा आप जैसे भी इस्तेमाल करें, लेकिन नैसर्गिक संसाधन, जिसे इंग्लिश में नेचुरल रिसोर्सेज कहा जाता है, वह देश के हैं और उन्हें बर्बाद करने का हक किसी भी नागरिक का नहीं है, फिर चाहे वह कितने भी पैसे वाला क्यों ना हो। दूसरों देशों के मैसेज तो बहुत फॉरवर्ड करते हो कि फला फला देश में होटल में जूठा खाना छोड़ने पर जुर्माना लगता है, लेकिन जब अपनी बात आती है तो सब दार्शनिकता धरी की धरी रह जाती है। तब कहते हो हमारा केक हम खाएं या मुंह पर लगाएं हमारी मर्जी। यहाँ मैं स्पष्ट कर देना चाहती हूँ कि मैं केक खाने के खिलाफ नहीं हूँ। आपको केक पसंद है तो खूब शौक से खाइए, केक खाने को कोई मना नहीं कर रहा है, लेकिन यह कहाँ लिखा है कि जन्मदिन केक के बगैर नहीं मनाया जा सकता। हलवा, खीर, रबड़ी, जलेबी, गुलाब जामुन, बर्फ़ी आदि ढेर सारे मीठे व्यंजन हैं हमारे यहाँ। कुछ भी मज़े से बनाइए, जितना चाहे खाइए और दूसरों को भी खिलाइए। सिर्फ यह कहकर कि आजकल तो जन्मदिन ऐसे ही मनाया जाता है, आप बच नहीं सकते। गलती शायद हमारी पीढ़ी की भी है कि हमने समय रहते आपको यह सब करने से नहीं रोका। यह सोचा कि घर में शांति बनी रहे, जैसा बच्चों को अच्छा लगता है उन्हें वैसा करने दो। वो कहते हैं ना कि किसी को उंगली पकड़ाओ तो वह पहुंचा ही पकड़ लेता है। बस वही हाल आजकल की ज़्यादातर पीढ़ी का है। अब तो हर चीज़ की अति हो रही है। जन्मदिन आपके लिए महत्वपूर्ण है, पर जन्मदाता नहीं। माँ बाप तो जन्म देकर किनारे हो गए। जिन्होंने आपको जन्म दिया, आप उनके लिए कुछ करें तो आपका जन्मदिन सार्थक है। नहीं तो ये बेकार का शोर शराबा करके जो आप ढोल पीट रहे हैं, क्योंकि मेरा बर्थडे आया, क्योंकि मेरा बर्थडे आया, वह तो निरा व्यर्थ है। जन्मदिन मनाना है तो अपने भारतीय रीति रिवाज से मनाओ, ना कि पश्चिमी देशों का अनुकरण करके। प्रातःकाल सूर्यदेव के दर्शन करके अपने इष्ट को याद कीजिए, जितना हो सके दान कीजिए और स्वयं को केंद्र बिंदु ना मानकर अपने परिवार और समाज के कल्याण के लिए कोई भी शुभ कार्य कीजिए। फिर देखिए, आपका जन्मदिन आपके लिए वास्तव में मंगलकारी होगा और ईश्वर आपको दिल से आशीर्वाद देंगे। अपनी संस्कृति से जुड़े रहिए, आपको भी अच्छा लगेगा। दोस्तों, अगर आप मेरा यह लेख पढ़ना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे blog ShuddhDesiThoughts on WordPress पर जाकर आप पढ़ सकते हैं। उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर रही हूँ। मित्रों, आपके कमेंट से मुझे और लिखने की प्रेरणा मिलती है, इसलिए प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करना मत भूलिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर अवश्य करिए और साथ ही बेल बटन को ज़रूर प्रेस करिए ताकि आपको मेरे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन जल्द से जल्द मिल सके। धैर्य से मुझे सुनने के लिए आपका हार्दिक आभार। धन्यवाद।